एसआरबी पर फादर क्रिस्टोफर संचालक नया जीवन मिशन स्कूल को लेकर नया खुलासा। पत्र के माध्यम से परीक्षा केंद्र न बनने पर परीक्षा के पहले ही दे चुका था BEO और BRC को धमकी भरा पत्र। पांचवी और छठवीं की परीक्षा के लिए फादर क्रिस्टोफर नया जीवन मिशन स्कूल संचालक की नीयत पहले से ही ठीक नहीं थी। चलिए हम आपको बताते हैं नया जीवन मिशन स्कूल के संचालक द्वारा दिए गए आवेदन में क्या कहा गया। प्रार्थी का स्कूल नया जीवन मिशन हाई सेकेंडरी स्कूल भांडर में प्राथमिक एवं मिडिल के बच्चों की परीक्षा का सेंटर स्कूल संचालक से व्यक्तिगत रंजिश मानते हुए अपनी मर्जी से बिना किसी गाइडलाइन, बिना किसी आदेश के मूल संस्था से हटाकर अन्य स्कूल में करने बाबत। उपरोक्त विषय में निवेदन है कि प्रार्थी द्वारा भांडर में नया जीवन मिशन स्कूल लगभग 25 से 26 साल से निम्नानुसार संचालित किया जा रहा है। चूँकि कक्षा पांचवी और कक्षा आठवीं के बच्चों का परीक्षा केंद्र मूल संस्था में न रखा जाकर भद्रावती स्कूल दतिया रोड भांडर में रखा गया है। प्रार्थी की संस्था को मिलाकर भांडर में चार प्राइवेट स्कूल संचालित हो रहे हैं और प्रार्थी का स्कूल काफी पुराना संचालित हो रहा है, जिससे अन्य स्कूल संचालक रंजिश मानते हैं। उक्त अन्य तीनों प्राइवेट स्कूल संचालकों से साठगांठ करके BRC महोदय भांडर द्वारा मात्र प्रार्थी के स्कूल का ही कक्षा पांचवी व आठवीं के बच्चों का परीक्षा केंद्र भद्रावती स्कूल बिना किसी गाइडलाइन के, बिना किसी आदेश के रख दिया गया है। चूँकि प्रार्थी से अन्य प्राइवेट स्कूल संचालक रंजिश रखते हैं, जिससे हमारे स्कूल के बच्चों के साथ परीक्षा के दौरान दुर्व्यवहार कर सकते हैं, उनके भविष्य को बिगाड़ने का भरयास प्रयास कर सकते हैं, जिससे हमारे स्कूल में अध्ययनरत बच्चों के माता पिता भी भयभीत हैं और परीक्षा केंद्र को अन्य स्कूल में रखे जाने के लिए सहमत नहीं है, जबकि अन्य प्राइवेट स्कूल का परीक्षा केंद्र किसी अन्य स्कूल में नहीं रखा गया है। मात्र प्रार्थी से रंजिश मानते हुए क्रिश्चियन होने के नाते प्रार्थी के ही स्कूल का परीक्षा केंद्र अन्य स्कूल में किया गया है। जब प्रार्थी ने इस संबंध में BEO महोदय से बात की तो बोले, तुम क्रिश्चियन हो और तुम्हारे द्वारा भांडर में स्कूल संचालन नहीं किया जा सकता और हमारा अधिकार है, हमारे द्वारा अपने अधिकार का ही उपयोग किया गया है। अतः श्रीमान जी से निवेदन है कि प्रार्थी का आवेदन स्वीकार कर कक्षा पांचवी व कक्षा आठवीं के बच्चों का परीक्षा केंद्र मूल संस्था में ही किया जाने की कृपा करें। यदि उक्त परीक्षा केंद्र अन्यत्र रखा जाता है तो प्रार्थी को न्यायालय से वैधानिक कार्रवाई करने हेतु बाध्य होना पड़ेगा, जिसका समस्त उत्तरदायित्व श्रीमान जी का होगा। अन्य शिक्षकों से प्राप्त जानकारी के अनुसार फादर क्रिस्टोफर का स्कूल परीक्षा केंद्र नहीं बनाया गया तो इन्हें इतना कष्ट क्यों हो रहा है? बच्चे तो कहीं भी पेपर देने में सक्षम हैं, लेकिन इनके स्वयं का स्वार्थ सिद्ध नहीं हो पा रहा था। स्वयं के व्यक्तिगत लालच की पूर्ति न हो पाने के कारण परीक्षा केंद्र को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। सूत्र बताते हैं कि परीक्षा केंद्र बनवाकर पैसा कमाना चाहते थे, जो कि शासकीय तंत्र ने इनकी मानसिकता समझकर केवल नया जीवन मिशन स्कूल को परीक्षा केंद्र आवंटित न करके भांडेर नगर के शेष सभी तीन शासकीय हाई सेकेंडरी विद्यालय को परीक्षा केंद्र बनाया, जिससे फादर क्रिस्टोफर तिलमिला गए। बने हुए उस परीक्षा केंद्र को टारगेट बनाया जिसमें उनके स्कूल के बच्चे परीक्षा दे रहे हैं। बच्चों से पूछा गया तो उन्हें किसी प्रकार की समस्या नहीं है, केवल समस्या फादर क्रिस्टोफर को है, क्योंकि उनका निजी स्वार्थ पूर्ण नहीं हो पाया। सी एस महोदय संजीव सिंह पर भी दबाव बनाने की धमकी दी गई और वहां भी सफल नहीं हो पाए तो इस तरह के झूठे वीडियो मीडिया को बुलवाकर बनवाकर प्रकाशित किए गए। शासकीय तंत्र पर भी स्कूल को परीक्षा केंद्र बनवाने के लिए शासकीय कर्मचारी और अधिकारियों पर दबाव बनाया गया, लेकिन वो वहां भी सफल नहीं हो पाए। अब सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि जिस प्रकार नया जीवन मिशन स्कूल के संचालक का कहना है, क्या कोई अधिकारी इस प्रकार का जवाब दे सकता है? नया जीवन मिशन स्कूल के संचालक का आरोप है कि BEO ने उनसे कहा है कि तुम क्रिश्चियन हो, तुम यहाँ स्कूल संचालित नहीं कर सकते। अब सोचने वाली बात यह है, क्या कोई अधिकारी इस तरीके का जवाब दे सकता है? अगर ऐसा होता तो नया जीवन मिशन स्कूल 25 से 26 साल से भांडेर में कैसे संचालित हो रहा है? अब सोचने वाली बात यह है कि भांडेर के अन्य स्कूल रंजिश कर रहे हैं या नया जीवन मिशन स्कूल के संचालक इस प्रकार के आरोप प्रत्यारोप करके रंजिश रख रहे हैं।